नमस्कार, ELECTRICAL ZINDAGI में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फर्स्ट लेसन के कौन-कौन से टर्म्स हमारे सेकंड लेसन पे यूज़ किए जाएंगे। मतलब कि बेसिकली हम लोग बात करेंगे लिंक लेक्चर के बारे में। आपको पता है कि प्रीवियस वीडियोस में हमारा फर्स्ट लेसन कंप्लीट हो चुका है। अब जो सेकंड लेसन है वो हमारा एमीटर एंड वोल्ट मीटर है। एमीटर एंड वोल्ट मीटर को पढ़ाने में कोई भी ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है, इसे मैं वन से टू लेक्चर्स में कंप्लीट करा सकता हूँ। बट अभी क्या है ना कि फर्स्ट लेसन के कुछ टर्म्स जो सेकंड लेसन में बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाएंगे उन्हें आपको एक बार रिवाइज़ कराने के लिए मैं ये लिंक लेक्चर बना रहा हूँ, जिसमें आपका फर्स्ट लेसन के जो टर्म आप अगर भूल गए हैं या फिर आपके माइंड से स्किप कर गए हैं तो आप उन्हें यहाँ पे रिवाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको फर्स्ट लेसन की काफ़ी सारी चीज़ें फिर से रिवाइज़ करा दूंगा, इसलिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे पूरा देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। चलिएगा आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे मैंने आपको सबसे पहले कुछ टर्म्स बताए हुए थे। यहाँ पे एक आपको टर्म मैंने बताया था MI, और यहाँ पे पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया था PMMC। ये टर्म जो हैं ये बहुत ज़्यादा हमारे सेकंड लेसन में यूज़ किए जाएंगे। MI का मतलब होता है Moving Iron Instruments और PMMC का मतलब होता है permanent magnet Moving Coil. तो ये अगर आपके दिमाग में अभी थोड़ा सा ओवरव्यू होगा तो आपको तुरंत याद आ गया होगा ये कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन नहीं याद आया तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, मैं आपको बिल्कुल इनिशियल स्टेज से सभी चीज़ें कवर कराता हुआ चलूँगा। तो यहाँ पे मैं आपको पिछले जितने भी शीट्स रही हैं मैं आपको फर्स्ट लेसन की वो एक बार आपको रिवाइज़ करा देता हूँ। यहाँ पे मैंने आपके साथ में शेयर किया था प्रीवियस वीडियोस में types of instrument according to torque, क्योंकि ये जो हमारी शीट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हर बार मैंने आपको दिखाई है। कोई भी हमें कॉन्सेप्ट क्लियर करना होता था तो मैं आपको यही शीट्स आपको बार बार दिखाता था। तो आप इस शीट को अपने माइंड पर रखिएगा, जिससे कम डेटा में आप ज़्यादा चीज़ें अपने माइंड में स्टोर कर पाएंगे। तो देखिएगा types of instruments according to torque जो होते हैं ये बेसिकली हमारे थ्री टाइप्स में डिवाइडेड होते हैं। अगर मैं आपको बात करूं कि मेरे पास एक, मान लीजिए ये मेरे पास एक इंस्ट्रूमेंट है वोल्टामीटर, ठीक है। तो यहाँ पे वोल्टामीटर में एक पॉइंटर होगा मेरा, राइट। पॉइंटर किस में होगा, जीरो स्टेज में होगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे मेरा जीरो स्टेज में होगा और यहाँ पे मान लीजिए फाइव वोल्ट हमारा शो हो रहा है, ठीक है। ये हमारा पॉइंटर जीरो स्टेज में होगा। जैसे हमने मेजर्ड क्वांटिटी इस पर अप्लाई की इंस्ट्रूमेंट में, तो ये जो जीरो स्टेज पे हमारा पॉइंटर होगा ये हमारा डिफ्लेक्ट कर जाएगा, मतलब कि मूव करना चाहेगा ये पॉइंटर। तो जो ये मूव कर रहा है पॉइंटर जीरो से फाइव वोल्ट पे, तो ये किसके थ्रू डिफ्लेक्ट कर रहा है, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क के थ्रू ये डिफ्लेक्ट कर रहा होता है। अब ये जो पॉइंटर है ये हमारा जीरो से फाइव वोल्ट पे डिफ्लेक्ट किया, कहीं ऐसा ना हो कि ये पॉइंटर हमारा ज़्यादा डिफ्लेक्ट कर जाए या फिर हमारा पॉइंटर फाइव वोल्ट पे जा कर के फिर से इधर साइड में आ जाए, तो ऐसा ना हो। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कंट्रोलिंग टॉर्क अप्लाई करते हैं पॉइंटर पे, जिससे हमारा पॉइंटर जो होता है वो कंट्रोल हो पा रहा होता है कि जिस स्टेज पे या फिर जिस हमारी वैल्यू पे जा कर के पॉइंटर को रुकना है वो पर्टिकुलर उसी वैल्यू पे जाके रुक पाए। तो इसके लिए हम लोग क्या अप्लाई करते हैं, कंट्रोलिंग टॉर्क अप्लाई करते हैं। अब यहाँ पे ये हमारा पॉइंटर जो है मूव करके फाइव वोल्ट पे आ गया, कंट्रोल भी हो चुका है पॉइंटर, लेकिन अभी क्या करता है, धीमे धीमे ऑसिलेट करता रहता है, धीमे धीमे हमारा डैम्प करता रहता है, मतलब हिलता रहता है ऐसे पॉइंटर, जिससे हमें स्टडी रीडिंग लेने में जो दिक्कत होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो स्टडी स्टेट में पॉइंटर को लाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, डैम्प टॉर्क, डैम्पिंग टॉर्क अप्लाई करना होता है। बाकी ये सभी चीज़ें मैंने आपको डेप्थ में बताई हुई है, तो आप प्रीवियस वीडियोज़ में जाकर के देख सकते हैं, playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है ये हमारे इलेक्ट्रिसिटी के कई सारे इफेक्ट के थ्रू हमें मिल सकता है, जैसे मैग्नेटिक इफेक्ट के थ्रू, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट के थ्रू, डायनामो इफेक्ट के थ्रू, हीट इफेक्ट के थ्रू, केमिकल इफेक्ट के थ्रू हमें डैम्पिंग टॉर्क देखने को मिल जाता है, और स्टैटिक इलेक्ट्रो इफेक्ट के थ्रू हमें डैम्पिंग टॉर्क देखने को मिल जाता है। वैसे अगर कंट्रोलिंग टॉर्क आप प्राप्त करना चाहते हैं किसी इंस्ट्रूमेंट में तो आप स्प्रिंग कंट्रोल के थ्रू कंट्रोलिंग टॉर्क प्राप्त कर सकते हैं, या फिर ग्रेविटी कंट्रोल के थ्रू कंट्रोलिंग टॉर्क प्राप्त कर सकते हैं। सेम उसी तरीके से अगर आप डैम्पिंग टॉर्क प्राप्त करना चाहते हैं तो एयर फ्रिक्शन, फ्रिक्शन डैम्पिंग के थ्रू आप प्राप्त कर सकते हैं, फ्लूइड डैम्पिंग के थ्रू आप डैम्पिंग प्राप्त कर सकते हैं, या फिर एडी करंट डैम्पिंग के थ्रू डैम्पिंग टॉर्क आप प्राप्त कर सकते हैं। तो ये तो था हमारा बेसिक बिल्कुल इनिशियल चार्ट जो कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो लेक्चर में समझाया था। अभी यहाँ से हमारी जर्नी जो है वो स्टार्ट होती है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, जो हमारा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है, यहाँ पे अगर आपको फिर से मैं दिखाऊं, देखिए कंट्रोलिंग टॉर्क जो होता है वो किसी भी इंस्ट्रूमेंट के टाइप पर डिपेंड नहीं कर रहा होता है। मतलब कि कंट्रोलिंग टॉर्क आप किसी भी प्रकार के यूज़ कर सकते हैं, डैम्पिंग टॉर्क भी आप किसी भी प्रकार का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर जो डिफ्लेक्शन है पॉइंटर का, जो डिफ्लेक्शन जिस मेथड से कराया जाएगा वही मेथड हमारा कहलाएगा कि उस टाइप का इंस्ट्रूमेंट है। ठीक है, जैसे कि अगर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क की मैं बात करूँ तो यहाँ पे ये सब मैंने आपको परिभाषा बताई थी, आप इसे रिवाइज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे डिफ्लेक्टिंग टॉर्क में अगर मैग्नेटिक इफेक्ट के थ्रू हमें डिफ्लेक्शन मिल रहा है पॉइंटर में तो हम उस इंस्ट्रूमेंट को क्या कहेंगे, Moving Iron Instruments कहने वाले हैं। एक बार फिर से समझ लीजिएगा, अगर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क हमें मैग्नेटिक इफेक्ट के थ्रू मिल रहा है तो हम उसे क्या कहेंगे, Moving Iron Instruments कहने वाले हैं। और अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट, इलेक्ट्रोडायनामिक इफेक्ट के थ्रू हमें डिफ्लेक्शन टॉर्क देखने को मिल रहा है तो हमें, हम उसे Moving Coil Instruments कहने वाले हैं या फिर डायनामोमीटर इंस्ट्रूमेंट कहने वाले हैं। अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इफेक्ट के थ्रू हमें डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा पॉइंटर में तो हमें, हम उसे इंडक्शन टाइप इंस्ट्रूमेंट कहने वाले हैं। अगर थर्मल इफेक्ट के थ्रू हमें डिफ्लेक्शन पॉइंटर में देखने को मिलेगा तो हम उसे हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट कहने वाले हैं। केमिकल इफेक्ट के थ्रू अगर हमें पॉइंटर में डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा तो हम उसे इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोलिक इंस्ट्रूमेंट कहने वाले हैं। अगर हमें इलेक्ट्रोस्टैटिक इफेक्ट के थ्रू पॉइंटर में डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा तो हम उसे क्या कहेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्टामीटर कहने वाले हैं। तो ये आपको चार्ट जो है वो समझ में आ चुका होगा। वो हालांकि मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी आपको इसे सभी चीज़ों को डेप्थ में बताया हुआ है, यहाँ पे सिर्फ मैं एक रिवीजन करा रहा हूँ आपका। तो यहाँ पे आपने देखा कि Moving Iron Instruments, इसी को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में MI भी कह देते हैं। और अगर मैं बात करूँ P M, PMMC की, PMMC की, तो यही होता है हमारा permanent Magnet Moving Coil, ठीक है ना। तो यही चीज़ हमारी Moving Iron हो गया MI, और PMMC क्या होता है, Moving Iron Instrument. जो MI होता है वो हमारा मैग्नेटिक इफेक्ट के थ्रू जनरेट होता है, और Moving Coil जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो हमारे इलेक्ट्रोडायनेमिक इफेक्ट के थ्रू जनरेट हो रहे होते हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये दोनों ही टाइप के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं ये हमारे एमीटर या फिर वोल्ट मीटर बनाने में काम में लिए जाते हैं। जो हमारा Moving Iron Instrument होता है वो AC और DC पे वर्क करता है, और जो हमारा Moving Coil Instrument होता है वो ओनली DC पे ही हमारा वर्क कर रहा होता है। तो चलिएगा नेक्स्ट हमारी शीट पे चलते हैं। इसके बाद मैंने आपको पी एम MI और ये मतलब कि मैग्नेटिक MI मतलब कि Moving Iron Instrument के बारे में आपको बताया था कि किस तरीके से Moving Iron Instruments का वर्किंग प्रिंसिपल रहता है। हालांकि Moving Iron जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो हमारे अट्रैक्शन टाइप के भी हो सकते हैं, रिपल्सन टाइप के भी हो सकते हैं। ये सभी चीज़ें आपको प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया हुआ है किस तरीके से वर्क करती हैं। यहाँ पर सिर्फ रिवीजन करा रहा हूँ, तो आप इसे देख करके आपको शायद याद भी आ गया होगा। अगर याद नहीं आया तो आपको जाकर के एक बार प्रीवियस वीडियो को बिल्कुल चेकआउट करिएगा, playlist में लिंक आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। तो ये हमारा MI टाइप के इंस्ट्रूमेंट का वर्किंग प्रिंसिपल होता है, और ये हमारा आपका एम PMMC type के जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनका वर्किंग प्रिंसिपल यहाँ पे होता है। ये इंडक्शन टाइप का इंस्ट्रूमेंट है, तो इसे अभी आपको ध्यान नहीं देना है। हालांकि ये एनर्जी मीटर में आपको देखना होगा, देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आप PMMC की बात करें तो ये अभी आपको नेक्स्ट जो आपका लेसन है इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके का जो मैंने यहाँ पे आपको बताया था बना करके, तो ये आपका PMMC type का इंस्ट्रूमेंट है, permanent Magnet Moving Coil. देखिएगा permanent Magnet लगे हुए हैं और Moving Coil है यहाँ पे, तो इसीलिए इसे कहते हैं permanent Magnet Moving Coil. अभी यहाँ पे मैंने आपको ये सब चीज़ें बताई हुई थी, तो आशा करूँगा कि ये सब चीज़ें देख करके आपको एक बार रिवाइंड हो गया होगा क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे अब आ, आगे काम आने वाली हैं। हालांकि MI और जो PMMC type थे इंस्ट्रूमेंट्स, इनमें कुछ चीज़ें मेरे छूट गई थी, तो वो मैं आज आपको कवर करा देता हूँ। मैं क्वेश्चन में आपका पूछा जा सकता है MI instruments के बारे में बताइए, मतलब कि Moving Iron Instruments के बारे में बताइए। तो आपको Moving Iron Instruments का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो आपको बता देना है। बेसिकली आपको ये चीज़ दिखाना होगा Moving Iron Instruments के बारे में कि ये मूविंग, माफ़ी चाहूँगा, ये जो होता है Moving Iron Instruments होता है, और इसमें अट्रैक्शन और रिपल्सन टाइप के होते हैं, और ये दोनों आपको डायग्राम बनाने होंगे और इनके बारे में आपको लिखना होगा, ठीक है। तो चलिएगा अभी Moving Iron Instruments के बारे में कुछ और भी बातें जान लेते हैं। Moving Iron जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस में बात कर लेते हैं। जो Moving Iron Instruments होते हैं वो टू चीप होते हैं, मतलब कि काफ़ी सस्ते आपको देखने को मिल जाएंगे। सिंपल कंस्ट्रक्शन होता है। जब मैंने आपको इसका कंस्ट्रक्शन का एक्सप्लेन किया था तब भी आपने देखा था कि कोई ज़्यादा इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं था सर्किट, बहुत ईजी था। तो मतलब कि काफ़ी सस्ते होते हैं और काफ़ी इनका कंस्ट्रक्शन जो होता है वो हमारा सरल होता है, सिंपल ऑपरेशन होता है उनका।
आपका फैराडेज के लॉ पे डिपेंड होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे बेसिकली वर्क कर रहे होते हैं वही सब, और इनका मोर एक्यूरेट होते हैं ये सबसे ज़्यादा, तो आपकी यहाँ पे ये बात आती है। और ये जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं MI, ये एसी और डीसी पे भी वर्क कर सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा, मैंने इस चार्ट शीट पे आपको बताया हुआ था कि जो MI होते हैं, Moving Iron Instruments होते हैं, वो एसी और डीसी पे भी वर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी देखिए, used for AC and DC. Disadvantages क्या हैं, जो इसका स्केल होता है वो नॉन यूनिफॉर्म होता है, मतलब कि जो शुरुआती टाइम जो होगा यहाँ तो काफ़ी सघन होगा, लेकिन बाद में हमारा विरल देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके के जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, MI टाइप जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, इनका डिसएडवांटेज क्या है कि नॉन यूनिफॉर्म इनका स्केल देखने को मिलता है। ये ज़्यादा सेंसिटिव नहीं होते हैं, मतलब कि आपको फर्स्ट वीडियो लेक्चर पे ही मैंने बेसिक टर्म्स में बताया था कि सेंसिटिविटी का क्या मतलब होता है। ये ज़्यादा सेंसिटिव नहीं होते हैं, जैसे ज़्यादा अगर आप क्वान्टिटी में थोड़ा बहुत परिवर्तन होगा तो ये ज़्यादा आपका डिफ्लेक्शन नहीं दिखा रहे होंगे, तो ये इसका डिसएडवांटेज हो जाता है। मोर पावर कंजप्शन इनका डिसएडवांटेज में आ जाता है, क्योंकि ये ज़्यादा पावर का कंजप्शन कर रहे होते हैं। Errors are introduce due to change in frequency in case of AC. अगर हम एसी को इस पर अप्लाई करते हैं और एसी की अगर फ्रीक्वेंसी हमारी चेंज हो जाती तो भी इसमें एरर देखने को मिल जाएंगे। तो आशा करूंगा कि एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस जो आपके Moving Iron Instruments के होते हैं वो अभी आपको समझ में आ गए होंगे, राइट। अभी नेक्स्ट में हम मूव करते हैं errors in MI type instruments, मतलब कि जो एरर्स होंगे, जो हमारी कमियां हो जाती हैं गणना करने में, वो कौन कौन सी हो सकती हैं Moving Iron Instruments में। तो एरर जो होती हैं वो हमारी दो टाइप से हो सकती हैं, errors with AC and DC, मतलब कि एसी और डीसी के कारण भी एरर्स हो सकती हैं या फिर केवल एसी के कारण भी एरर हो सकती है, एरर विथ एसी ओनली। तो error with AC and DC में आपके तीन टाइप्स की एरर्स आ जाती हैं। ड्यू टू हिस्टेरिसिस, मतलब हिस्टेरिसिस लॉस की वजह से हमारी एरर देखने को मिल जाती है MI टाइप इंस्ट्रूमेंट्स में। Due to stray magnetic field, मतलब कि जब आपका देखिएगा ये जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं इनकी जो मैग्नेटिक फील्ड बनती है वो काफ़ी कम बनती है, कम मात्रा में बन पाती है। तो बाहर की जो मैग्नेटिक फील्ड होती है, अगर ये मान लीजिए हमारा एक इंस्ट्रूमेंट है, यहाँ पे एक मैंने मैग्नेट रख दिया, तो यहाँ का जो मैग्नेट होगा इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसको हमारा ये डिस्टर्ब कर रहा होगा, तो इसी को क्या कह देते हैं, due to stray magnetic field, मतलब कि जो एरर्स एसी एंड डीसी होती हैं इनकी मैग्नेटिक फील्ड काफ़ी कम बन पाती है, तो इस वजह से due to stray magnetic field आपको एरर देखने को मिल जाएंगी। ड्यू टू टेम्परेचर, आपका देखिएगा यहाँ पे आपकी कॉइल वगैरह लगी हुई हैं, यहाँ पे कॉइल वगैरह लगी हुई हैं, तो कॉइल में से जब करंट आपका फ्लो होता है तो टेम्परेचर जन होगा आपका जनरेट हो जाता है। जो टेम्परेचर होगा तो टेम्परेचर क्या होता है कि मैग्नेटिक लाइंस या फिर मैग्नेटिक जो फील्ड होती है इसको इफेक्ट कर रहा होता है, तो ड्यू टू टेम्परेचर आपको एरर्स देखने को मिल जाएंगी। अगर मैं बात करूं कि errors with AC only, AC के कारण ही कौन कौन सी एरर हो सकती हैं, तो due to change of frequency, मतलब कि अगर आपकी फ्रीक्वेंसी हमारी एसी की चेंज हो रही होगी बार बार तो भी हमें एरर्स देखने को मिल जाएंगी। तो मतलब कि कुल मिला के जो MI टाइप इंस्ट्रूमेंट्स होता है, Moving Iron टाइप इंस्ट्रूमेंट्स होता है, उनमें जो एरर्स होती हैं वो चार प्रकार से आपको देखने को मिलेंगी कि हिस्टेरिसिस की वजह से आपके एरर्स हो सकते हैं, या फिर स्ट्रे मैग्नेटिक फील्ड की वजह से एरर हो सकते हैं, टेम्परेचर की वजह से एरर हो सकती हैं, या फिर change in frequency in AC. तो एसी के में जो फ्रीक्वेंसी वगैरह चेंज हो जाती है उसकी वजह से आपको एरर देखने को मिल जाएगी। अभी मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ कि जो MI टाइप इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनकी रेंज क्या होती है, मतलब कि जो आपका इंस्ट्रूमेंट होता है, अभी मान लीजिए ये मेरा इंस्ट्रूमेंट है, इसमें कुछ ना कुछ रेंज होगी कि पचास से जीरो से लेके पचास वोल्ट तक की ये मेज़र कर सकता है। तो इसी तरीके से हमारा MI में भी जो Moving Iron Instruments होते हैं उनकी भी कुछ ना कुछ रेंज होती है। तो रेंज एमीटर के लिए आपको पता है कि MI का क्या बनाया जा सकता है, एमीटर एंड वोल्ट मीटर। तो MI का अगर हम एमीटर बनाते हैं तो इसकी रेंज होगी बीस मिली एम्पियर से लेकर के आठ सौ एम्पियर तक की विदाउट सी टी, मतलब करंट ट्रांसफार्मर। करंट ट्रांसफार्मर क्या होता है आगे की वीडियोज़ में हम लोग समझेंगे, लेकिन अभी के लिए आप इतना समझ सकते हैं कि जो एमीटर होता है, एमीटर में अगर MI का यूज़ हम एमीटर की तरह की करेंगे तो इसमें 20 मिली एम्पियर से लेकर के 800 एम्पियर तक आपको नापने को मिल जाएगा विदाउट सीटी। अगर हम MI का use as a volt meter करेंगे तो एक वोल्ट से लेकर के 800 वोल्ट आपको नापने को मिल जाएगा विदाउट पीटी। तो आशा करूँगा कि ये आपको चार्ट शीट समझ में आई होगी। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या तो फिर आप इसे PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग PMMC type instruments की तरफ में। दोस्तों PMMC type instruments का फुल फॉर्म होता है permanent Magnet Moving Coil. तो यहाँ पे मैंने आपको डायग्राम वगैरह बना के दिखाया था, तो आशा करूँगा कि ये आपको डायग्राम आता होगा। प्रीवियस वीडियो से जाकर के आप इस डायग्राम को सीख सकते हैं। जो ये हमारा इंस्ट्रूमेंट होता है ये बेसिकली हमारा डीसी पे वर्क करता है, एसी पे वर्क नहीं करेगा। ये हमारा डीसी पे वर्क करता है और इसका एमीटर, वोल्ट मीटर या फिर वाट मीटर बना सकते हैं। हालांकि अभी आप एमीटर एंड वोल्ट मीटर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो चलिएगा इसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस वगैरह बात कर लेते हैं। वर्किंग प्रिंसिपल मैंने आपको प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में बताया हुआ है, आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं, वहाँ से जा कर के सीख सकते हैं। आप इसको इसके लिए प्रीवियस वीडियो लेक्चर की जो लिंक है playlist की वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको PMMC टाइप के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। इसका जो स्केल होता है वो यूनिफॉर्म होता है। जैसे आपने देखा था MI का जो स्केल था वो अनयूनिफॉर्म था, नॉन यूनिफॉर्म था, मतलब कि पहले सघन थे, था माध्यम और फिर बाद में हमारा विरल था नंबरिंग। तो यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, इसका जो स्केल होता है वो यूनिफॉर्म हमारा डिवाइडेड होता है। वेरी इफेक्टिव और रिलायबल होते हैं ये हमारे, क्योंकि जितना ही ज़्यादा हमारे दूर दूर होंगे यहाँ पे नंबरिंग वो हमारे उतना ही पढ़ने में ईजी हो जाएगा, ठीक है ना। तो वेरी इफेक्टिव और रिलायबल होते हैं। Eddy current damping method is used so hysteresis no hysteresis loss, मतलब कि इसमें एडी करंट जो होती है वो डैम्पिंग के लिए यूज़ की जा रही होती है, इसलिए हिस्टेरिसिस लॉस नहीं होते हैं। लो पावर कंजप्शन होता है इनमें, और साथ ही में no stray magnetic field due to strong permanent magnets. आपको पता है कि यहाँ पे हम लोग परमानेंट मैग्नेट का यूज़ कर रहे होते हैं, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा हमारी स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड हमारी जनरेट हो जाती है, जिस वजह से हमारे बाहर के अगर कोई भी मैग्नेट रखा होता है तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड इस इंस्ट्रूमेंट को इफेक्ट नहीं कर पाती है और इसकी रीडिंग हमारी एक्यूरेट हमें मिल जाती है। तो यहाँ पे कोई भी हमें ऐसा स्ट्रे मैग्नेटिक फील्ड का इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। तो ये इसके बेसिकली एडवांटेजेस हैं, आप एडवांटेजेस को याद कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है कि कांट मेजर एसी, मतलब कि ये एसी को मेजर नहीं कर सकता है और कॉस्टली काफ़ी ज़्यादा होता है, ये काफ़ी ज़्यादा महंगे देखने को मिल जाते हैं MI के MI इंस्ट्रूमेंट्स के कंपेयर में ये ज़्यादा महंगे हमें देखने को मिल जाते हैं। इसमें देख लेते हैं टाइप्स ऑफ एरर्स कौन कौन सी हमारी हो सकती हैं। टाइप्स ऑफ एरर में weakening of permanent magnetism due to against at temperature effect. आपको पता है कि जैसे ही हम इसमें कॉइल में हम अपना करंट वगैरह या फिर पावर वगैरह फ्लो कराएंगे, एनर्जी वगैरह, तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा टेम्परेचर जनरेट होगा। जब ज़्यादा टेम्परेचर हमारा जनरेट होगा तो ये हमारे क्या कर रहे होंगे, मैग्नेटिक जो हमारे परमानेंट मैग्नेट्स होंगे इनको हमारा इफेक्ट कर रहा होगा। तो यहाँ पे इस वजह से भी हमारी एरर आपको देखने को मिल जाती है। Weakening of spring due to against of temperature effect, मतलब कि टेम्परेचर के इफेक्ट से जो हमारी स्प्रिंग होती है, कंट्रोल कंट्रोलिंग टॉर्क को प्रोवाइड कराने वाली जो स्प्रिंग होती है, स्प्रिंग कंट्रोल के मतलब माध्यम से हम लोग कंट्रोलिंग टॉर्क जो प्रोवाइड करते हैं वो भी हमें काफ़ी जो देखने को मिल जाएगा कि आपको जो यहाँ पे स्प्रिंग वगैरह लगी हुई होगी आपके कंट्रोलिंग टॉर्क को, तो ये भी हमारी इफेक्ट के वजह से एरर देने लग जाती है। तो और यहाँ पे नेक्स्ट हमारा एरर है कि changing of resistance due to again againing of temperature effect, मतलब कि जो हमारा इस कॉइल का रेजिस्टेंस वगैरह होता है वो भी हमारा टेम्परेचर की वजह से चेंज हो जाता है। तो ये सभी प्रकार की एरर्स हमें देखने को मिल जाती हैं। तो चलिएगा अभी हम बात कर लेते हैं इसमें कि रेंज क्या-क्या हो सकती हैं। तो रेंज के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो यहाँ पे मैंने रेंज वगैरह लिख के रखी है। पीएमएमसी का अगर हम लोग एमीटर बनाते हैं तो विदाउट शंट, मतलब कि अभी आप इसके बारे में भी जान जाएंगे कि जो एमीटर होता है, एमीटर की अगर रेंज वगैरह बढ़ानी होती है तो शंट रेजिस्टेंस वगैरह लगाते हैं। हालांकि अभी यहाँ पे आपको समझने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे लर्न कर सकते हैं, बाद में आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अगर पीएमसी का हम लोग एमीटर बनाते हैं तो विदाउट शंट इसकी पाँच मिली एम्पियर से लेकर के पचास जीरो से पाँच माइक्रो एम्पियर, सॉरी जीरो से पचास माइक्रो एम्पियर से पचास मिली एम्पियर तक की आपको नापने को मिल जाएगा इसका रेंज, ठीक है ना। अगर हम लोग विथ इंटरनल शंट अगर इसमें लगाते हैं तो जीरो से दो सौ एम्पियर तक आपको नापने को मिल जाएगा। विथ एक्सटर्नल शंट अगर हम लोग लगाते हैं तो जीरो से पाँच हज़ार एम्पियर तक आपको नापने को मिल जाएगा। अगर हम बात करें PMMC का, अगर हम लोग वोल्ट मीटर बनाते हैं तो विदाउट सीरीज रेजिस्टेंस और मल्टी प्लायर हमें जीरो से पचास मिली वोल्ट तक की देखने को मिल जाएगा, नापने को मिल जाएगा। अगर हम लोग विथ सीरीज रेजिस्टेंस अगर लगाते हैं तो हम लोगों को तीस हज़ार वोल्ट तक की नापने का जो मेथड होता है वो हमें मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने बात किया है PMMC type instruments के बारे में और MI type instruments के बारे में, ठीक है। तो अभी आशा करूँगा कि ये सभी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो रहा है, इस वजह से वीडियो को अभी स्टॉप करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे PMMC type instruments और MI type instruments के कंपेरिजन के बारे में, और वहाँ पर हम लोग बेसिक तरीके से कंपेयर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और वहाँ पे हम लोग कंपैरिजन वगैरह के बारे में बात करेंगे। आपसे निवेदन करूँगा, अगर अभी आपने मेरे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे PTUP से रिलेटेड फर्दर नोटिफिकेशन आपको मैं देता रहता हूँ। और EIM की बुक नहीं है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ डिस्क्रिप्शन में आपको EIM के बुक का PDF का लिंक मैं आपको मैंशन कर दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और कोई भी डाउट होता है, क्वेरी होती है या फिर वीडियो के रिगार्डिंग सजेशन होते हैं तो आप वो मुझे बता सकते हैं मेरे सोशल मीडिया अकाउंट पर। तो चलिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में comparison of PMMC type instrument and MI type instrument के साथ में। Take care, bye bye.